मेक्सिकन भीडिया जिसे लोबो के नाम से भी जाना जाता है ब्रेवुल्फ की एक उप प्रजाती है जो केवल दक्षन पश्चिमी संयुक्त राज्य अमेरिका और मेक्सिको में पाई जाती है यह भीडियों की सबसे लुप तप्राय उप प्रजातियों में से एक है केवल कुछ दर्जन व्यक्ति जंगली में रहते हैं मेक्सिकन भीडिये भूरे भीडिये की अन्य उप प्रजातियों की तुलना में छोटे होते हैं उनके लाल भूरे रंग के कोट, काली टिप वाली पूंच और सफेद अंदबेली और पैरों की एक विशिष्ट उपस्थिती होती है। वे पहारों और जंगलों से लेकर रेगिस्तान और घास के मैदानों तक, कई प्रकार के आवासों में रहने के लिए अनुकुलित हैं। एतिहासिक रूप से, मैक्सिकन भीडियों का शिकार किया गया और विलुप्त होने के बिंदू तक उन्हें सताया गया। 1970 के दशक में, वो प्रजातियों को बचाने में मदद करने के लिए एक बंदी प्रजनन कार्यक्रम शुरू किया गया था, और अंततह एरिजोना और न्यू मेक्सिको में भीडियों की एक छोटी संख्या को जंगली में फिर से लाया गया था। हालांकि, रैंचेज और अन्यकारकों के साथ संधर्ष ने पुनरुत पादन कार्यक्रम की सफलता को सीमित कर दिया है, और मेक्सिकन भीडिया अत्यदिक खत्रे में है। मेक्सिकन भीडियों की आबादी को बचाने और बहाल करने के प्रयास चल रहे हैं, जिसमें संरक्षन प्रजनन, आवास बहाली और सारवजनिक शिक्षा और आउट्रीट शामिल हैं।